तो चलिए स्टूडेंट, फाइनली आपके जो है ऑफिशियली जो रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिए गए नालेट की तरफ से ऑफिशियली, और जिसमें कि डेट आपको दी गई है 18 March, ठीक है। तो 18 March को आपके जो है ऑफिशियली रिजल्ट है वो नालेट ने अपनी तरफ से डिक्लेयर कर दिए हैं। आप जाके नोटिफिकेशन जो है वेबसाइट पे दे सकते हैं। अब आपको करना है क्या, अपनी प्रोफाइल में लॉगिन करना है। यहाँ पे January 2024 result declare date है 18 March को आपको दिया गया है, और पहले जो है आपका रिजल्ट 15 तारीख को ईमेल के माध्यम से भेजा गया था। अब यहाँ पे आपको क्लिक करना है, click here to view and result, और इस पर क्लिक करेंगे तो आपका इस प्रकार से देखिए प्रैक्टिकल एंड प्रोजेक्ट दोनों के नंबर अब आपको यहाँ पे शो होंगे। अब जैसे कि ये जो स्टूडेंट हैं यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ, क्लियर समझा देता हूँ क्या है इसमें रिजल्ट। तो देखिए इनका था एम वन आर फाइव का, थ्योरी में इनको मिले हैं फिफ्टी टू नंबर और प्रैक्टिकल में मिले हैं एट्टी वन नंबर, बहुत ही अच्छे नंबर हैं। और वेटेज इसका मिला है देखिए sixty three point six zero percent, और यहाँ लिखा है पास और ग्रेड लिखा है सी, ठीक है। और एम फोर आर फाइव का इन, इन्होंने दिया है इंटरनेट ऑफ थिंग्स का, इनको फोर्टी फोर मिले हैं हंड्रेड में से और प्रैक्टिकल मिले हैं सेवेंटी टू, ओवरऑल वेटेज मिला है फिफ्टी फाइव पॉइंट टू जीरो और ये पास है, इनको देखिए सी ग्रेड मिला है। इसको कैसे कैलकुलेशन किया जाता है मैंने आपको बताया हुआ है तरीका किस प्रकार से निकालना है। आप सिंपल साइज़ को इस प्रकार से निकाल सकते हैं, जैसे कि 52 है आपका आया है तो 52 को मल्टीप्लिकेशन करिए पॉइंट सिक्स जीरो से, ठीक है। आपका कितना वेटेज आया, 31 आया, ठीक है। 31 पॉइंट यहाँ पे लिख लेते हैं, 31.2 आया आपका। अब इसमें आपको ऐड करना है प्रैक्टिकल के मार्क, और प्रैक्टिकल में आपको कितने मिले हैं 81, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिए 81 मल्टीप्लिकेशन, इसका जो है 40 का वेटेज, तो पॉइंट फोर जीरो से मल्टीप्लिकेशन कर दीजिए, कितना आ जाएगा 32.4 आया प्लस 31.2, 31.2 इसको ऐड करेंगे तो देखिए 63.6 आ रहा है। तो देखिए 63.6 वहाँ पे आपका शो कर रहा है, ठीक है। तो इस प्रकार से इसका वेटेज निकाला जाएगा। इसमें जो आपके थ्योरी में आए इसमें पॉइंट सिक्स जीरो का मल्टीप्लिकेशन कर दीजिएगा, और जो प्रैक्टिकल में आए इसमें पॉइंट फोर जीरो का मल्टीप्लिकेशन करके दोनों को ऐड कर दीजिएगा, आपका वेटेज आ जाएगा। और वेटेज जो भी आएगा, अगर 50 से लेके 54 के बीच में है तो डी ग्रेड मिल जाएगा। 55 पे देखें इनका तो 55 में इनको सी ग्रेड मिल गया है, और 55 से लेके 64 तक, और इसमें देखिए इनको मिला है 63, इसलिए इनको सी मिल गया है, ठीक है। 65 से 74 तो बी हो जाएगा, 75 से 84 है तो यहाँ पे हो जाएगा कितना, ए ग्रेड, और 85 से 100 आता है नंबर तो आपका एस ग्रेड दिया जाता है। और ए बी एस लिखा है तो यानी एबसेंट है आपका, ठीक है। और जेड लिखा हुआ है तो मॉड्यूल आपका कैंसिल हो गया, यानी कि री एग्जाम आपका होगा। तो इस प्रकार से अब अपना जो रिजल्ट है आप लोग जाके देख सकते हैं वेबसाइट पे, ऑफिशियली जो है यहाँ पे डिक्लेयर कर दिया गया। माई कोर्स में भी जाके जो है अब यहाँ पे आप देख पाएंगे अपना January 2024 का रिजल्ट, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करिएगा और क्लिक here to result यहाँ पे देखिए आ जाएगा, और साथ ही यहाँ पे भी लिख के आ जाएगा पास।
तो थैंक यू फॉर वॉचिंग. और अब आप जो है अपना फटाफट से जाएं, प्रोजेक्ट सबमिट कराएं, क्योंकि अब आपका ऑफिशियली रिजल्ट है डिक्लेयर कर दिया गया है। और सर्टिफिकेट कब तक आएगा मैंने आपको बता दिया है, यानी कि 18 तारीख को आपका रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है। अगर आपके 4 पेपर और प्लस प्रोजेक्ट सबमिट है तो 18 से आप जोड़ लीजिए, 4 टू 6 वीक में आपका सर्टिफिकेट आ जाएगा, वही 20 अप्रैल के बाद, ठीक है। और जो अभी अपना प्रोजेक्ट सबमिट कराएंगे तो वो आज की डेट से, जि, जिस डेट में आपका प्रोजेक्ट सबमिट होगा उस डेट से 4 टू 6 वीक बाद आपका जो है सर्टिफिकेट जारी किया जाएगा। तो फटाफट से जाइए अब अपना जो है प्रोजेक्ट सबमिट कराइए 7007659485 पे। और जो बच्चे आगे की क्लासेस ज्वाइन करना चाहते हैं वो भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो थैंक यू फॉर वॉचिंग।